केदार घाटी के अलग अलग हेलीपैड से केदारनाथ के लिए उड़ान भर रहे हेलीकॉप्टर एन जी टी के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं। हेलीकॉप्टर के लिए तय ऊंचाई छह सौ मीटर पर कोई भी हेलीकॉप्टर उड़ान नहीं भर रहा। साथ ही हेली कंपनियां अपने हेलीकॉप्टर की उड़ान के समय कुल दूरी और ऊंचाई से जुड़ा कोई भी डेटा वन विभाग से साझा नहीं कर रही है। दस मई से शुरू हुई केदारनाथ यात्रा में इस बार Pawan Hans, Thumby, Crystal, Aryan Aero, Trans Bharat, Global Victra और हिमालयन हेली कंपनी के नौ हेलीकॉप्टर गुप्तकाशी, फाटा, सेरसी और सीतापुर के नौ हेलीपैड से उड़ान भरी जा रही है। सभी हेलीकॉप्टर मंदाकिनी नदी के तल से होकर अपनी उड़ान भरते हुए केदारनाथ स्थित एम आई छब्बीस हेलीपैड पर पहुंच रहे हैं। केदारनाथ यात्रा में हेलीकॉप्टर उड़ान के लिए साल दो हज़ार पंद्रह में एन जी टी द्वारा नदी तल छह सौ मीटर की ऊंचाई को तय किया गया है, लेकिन इस साल एक भी हेली कंपनी इस नियम का पालन नहीं कर रही। साथ ही हेलीकॉप्टर की उड़ान से संबंधित किसी भी तरह का डाटा इकट्ठा नहीं हो रहा है। केदारनाथ वन्य जीव प्रभाग के डी एफ ओ ने केदार घाटी में आर्यन एविएशन, क्रिस्टल और हिमालयन एविएशन के हेलीपैड का निरीक्षण किया। उन्होंने कंपनी प्रबंधन से यात्रा में अभी तक हेलीकॉप्टर की उड़ान सहित अन्य जरूरी डाटा साझा करने को कहा, लेकिन कंपनी प्रबंधन ने इस प्रकार के किसी भी डाटा इकट्ठा करने से इनकार कर दिया। हेली कंपनी प्रबंधन सिर्फ हेलीकॉप्टर की शटल संख्या तक सीमित है। यही नहीं, हेली कंपनी प्रबंधन के पास एन जी टी, यूकाडा और डी जी सी ए की गाइडलाइन भी नहीं है। रुद्रप्रयाग वन प्रभाग और केदारनाथ वन्य जीव प्रभाग के डी एफ ओ अभिमन्यु का कहना है कि केदारनाथ सहित बद्रीनाथ धाम की उड़ान भर रहे हेलीकॉप्टर चार्टर नियमों का पालन नहीं कर रहे। नदी तल से तय छह सौ मीटर की ऊंचाई का पालन नहीं होने से वन्य जीव प्रभावित हो रहे हैं। साथ ही संवेदनशील क्षेत्र में अन्य प्रकार के खतरे बढ़ रहे हैं। हेली कंपनियों से इस बारे में जानकारी मांगी गई है, लेकिन उन्होंने कोई जानकारी साझा नहीं की। इस संबंध में यूकाडा को पत्र लिखकर एक सप्ताह में उचित कार्रवाई के लिए कहा गया है, अन्यथा विभागीय स्तर से कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
जो हेली सेवाएं संचालित होती है केदारनाथ धाम के लिए, तो उसमें दो हज़ार पंद्रह में माननीय एनजीटी में कुछ वाद दायर हुए थे, जिसके क्रम में एनजीटी ने कुछ नॉर्म्स निर्धारण करने के के बारे में कहा गया था, क्योंकि ये केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य के ऊपर से हेली सेवाएं संचालित होती हैं और इसमें कुछ मानक तय किए गए थे। इसमें विभिन्न स्तरों से इसमें डायरेक्शंस भी दिए गए हेली कंपनीज़ को, और यूकाडा ने और डीजीसीए ने अपने जो एसओपी होती है उसमें एक निर्धारित मानक, जिसमें ध्वनि को लेके और जो मिनिमम हाइट जो अबव ग्राउंड लेवल है उसको छह सौ मीटर रखने के लिए जो है हेली संबंध हेली कंपनीज़ को अपने एसओपी में डायरेक्शंस दिए गए थे। तो इसी के क्रम में केदारनाथ वन्यजीव प्रभाग ने एक बैठक भी की थी हेली सेवा संचालन होने से पूर्व में सात मई और नौ मई को, जिसमें यूकाडा के प्रतिनिधि और हेली सेवा के जो भी सभी प्रतिनिधि थे, और उनमें डायरेक्शन उनको दिया गया था कि जो एनजीटी के निर्धारक मानक हैं और जो भी इसके लेकर वो मॉनिटरिंग मैकेनिज़्म होनी चाहिए, डेटा शेयरिंग और जो हेली सेवाएं कितनी दिन भर में संचालित हो रही है उनके द्वारा उल्लंघन के संबंध में सूचनाएं, तो इसके लिए जो है यूकाडा और जो हेली संबंधित संबंध कंपनीज़ हैं उनको निर्देशित किया गया था और उनसे अपेक्षा की गई थी कि इसका अनुपालन किया जाए और जो अभिलेख उपलब्ध कराए जाने हैं वन विभाग को वो उपलब्ध कराए गए।
पर्यावरणविदों का मानना है कि केदारनाथ धाम के लिए संचालित हो रही हवाई सेवाएं एनजीटी एक्ट का खुला उल्लंघन कर रही है। इसका प्रभाव देखा जा रहा है। हेलीकॉप्टर्स के शोर के चलते केदारनाथ सेंचुरी एरिया में पाई जाने वाली तमाम प्रकार के जीव जंतु भी अन्य स्थान के लिए पलायन करने को मजबूर हैं। वहीं से आम लोगों की दिनचर्या पर भी बड़ा असर पड़ रहा है।
देखा ये जा रहा है कि जब से केदारनाथ यात्रा शुरू हुई है, हेली कंपनियों में एक हिमालय को बर्बाद करने की एक होड़ जैसी लगी हुई है, क्योंकि ये जो उड़ानें भरी जा रही हैं, जो इनके लिए मानक दंड तय किए गए हैं एनजीटी द्वारा कि छह सौ मीटर से नीचे कोई भी हेली कंपनी अपनी उड़ानें नहीं भरेगी, लेकिन देखा ये जा रहा है कि छह सौ मीटर से नीचे सारी हेली कंपनियां अपनी उड़ानें भर रही हैं। दूसरा, इसमें यह भी रिपोर्ट पाई गई कि जो हेली कंपनी का जो ध्वनि का डेसिबल है, जो उससे ध्वनि उत्पन्न हो रही है, वो चालीस और पचास के बीच, पचास डेसिबल के बीच में होना चाहिए। लेकिन ये ये जब इसका जब पैरामीटर नापा गया तो पाया गया कि हेली का हेलीकॉप्टर से जो ध्वनि आ रही है उसकी जो जो तीव्रता है वो अस्सी छिहत्तर डेसिबल तक जा रही है। आप सोच सकते हैं कि केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, सेंसिटिव इको सेंसिटिव जोन है, इतने नीचे जब हेलीकॉप्टर चलेगा तो उसकी ध्वनि से जो उस क्षेत्र में पाए जाने वाले एनिमल हैं, वाइल्ड लाइफ है, उस पर क्या असर पड़ेगा।
वहीं स्थानीय लोगों का ये भी कहना है कि हेलीकॉप्टर्स की आवाज़ से उनका गांव में रहना दूभर हो गया है। स्कूल के बच्चे भी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं और शोर इतना ज़्यादा है कि अब गांव में भी लोग गाय या भैंस को नहीं रख रहे। लोगों की गौशालाएं भी बंद हो गई हैं। कहा है कि शिकायत सी एम पोर्टल पर भी की गई, लेकिन वहां भी कोई सही जवाब नहीं मिल पाया। लोगों का कहना है कि हेली कंपनियां पूरी तानाशाही दिखा रही है, लेकिन अभी तक सरकार की तरफ से इस पर कोई लगाम नहीं लगाई गई।
जी, मेरा नाम विपिन सेमवाल है और मैं यूण गांव का रहने वाला हूं। आप देख रहे हैं कि लगातार हमारे मस्ता से ये आर्यन एविएशन उड़ रहा है। ये हमारे गांव के ऊपर से उड़ता है, जबकि इसको कई बार मना किया, ये देख लीजिए आप। और यहीं पे जहाँ पे आर्यन एविएशन है, आपको सुनाई नहीं देगा, आर्यन एविएशन है तो इसके बगल में एक प्राथमिक विद्यालय यूण है, वहाँ पे नौ दस बच्चे अध्ययनरत हैं, जो हमेशा ये इन स्कूल के ऊपर से गुजरता है और हमारे गांव के ऊपर से गुजरता है। ना ही उन बच्चों को कुछ सुनाई देता है जो वहाँ पे अध्ययनरत है कक्षा एक से पाँचवीं तक। और हमारा इतना सुंदर यहाँ पे गांव है, बच्चे एडिटिंग का काम करते हैं। यहाँ पे पहले गाय और भैंसें थी लोगों की, लेकिन जब से ये हेलीकॉप्टर यहाँ पे उड़ना शुरू हुआ है और लोगों ने अपने ये गौशाला बंद कर दी है पूर्ण रूप से।
मैं गणेश तिवारी, सदस्य जिला पंचायत रुद्रप्रयाग, केदार घाटी में अवैध तरीके से संचालित हेलीकॉप्टर सेवाओं के बारे में बताना चाहता हूं कि जितनी भी हेली सेवाएं यहाँ पे संचालित की जा रही हैं वो बिल्कुल मानकों के विपरीत यहाँ पे संचालित की जा रही हैं। और स्थानीय स्तर पे मैं समझता हूँ कि स्थानीय लोगों का इन हेली कंपनियों से कोई ताल्लुकात नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ विगत सालों से यहाँ पर केवल यहाँ से करोड़ों रुपए ले जाके और स्थानीय स्तर पर ये बिल्कुल भी कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं है। चाहे स्थानीय लोगों को टिकटों में प्राथमिकता हो, चाहे यहाँ के विकास कार्यों में हो, कहीं भी इन लोगों का कोई योगदान नहीं रहता है। इसलिए मैं राज्य सरकार से कहना चाहता हूँ कि इनको सीमित संख्या में हेली सेवाएं संचालित की जाएं, क्योंकि इनके द्वारा सिर्फ यहाँ पे हमारे लोगों के कान बहरे करने के सिवा और कोई भी योगदान इनके द्वारा नहीं किया जाता है।
अब देखना यह है कि इस तरीके से जो सवाल उठ रहे हैं हेलीपैड कंपनियों पर, इसका क्या खुलासा होगा और इन पर क्या एक्शन होगा।
केदारनाथ धाम के लिए अलग अलग हेलीपैडों से धाम के लिए उड़ान भर रहे हेलीकॉप्टर एन जी टी के नियमों को बिल्कुल भी पालन नहीं कर रहे हैं। तय ऊंचाई पर कोई भी हेली उड़ान नहीं भर रहा है। लगातार स्थानीय लोग भी इसको लेकर के नाराजगी जता रहे हैं।
केदारनाथ वन प्रभाग के डी एफ ओ ने भी हेली कंपनियों के कार्यालय व हेलीपैड का निरीक्षण किया और अब देखना होगा कि इस पर किस प्रकार की कार्रवाई होती है और क्या ये नियमों का पालन कर सकेंगे। मैं भूपेंद्र भंडारी, न्यूज़ वर्ल्ड, रुद्रप्रयाग।